So hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सभी यार? आशा करता हूँ बढ़िया होंगे। और आज की हेडलाइन आप पढ़ ही रहे हैं किस बारे में होने वाली है, और इस टॉपिक के ऊपर हमने पिछली कुछ वीडियोस में भी बात की है। मैंने कुछ ऐसे टॉपिक्स के ऊपर भी बात की है जो इसी न्यूज़ से रिलेटेड हैं, राइट ना। तो हमने जो लास्ट वीडियोस में बात की, हमने बात की है उन केमिकल्स के बारे में, उन टॉक्सिक हार्मफुल केमिकल्स के बारे में, और उसी के लिए आज यहाँ पर न्यूज़ आपके सामने निकल के आ गई है। तो जिसे हम कह सकते हैं कि एक पुख्ता सबूत आपके सामने पहुँच चुका है। तो अब ये न्यूज़, तो इसको पहले तो पूरा देखें वीडियो को, इस न्यूज़ को पूरा समझें कि है क्या, क्योंकि बहुत ज़रूरी न्यूज़ है, ठीक है। अगर मिस करेंगे तो यार फिर आ, वो आप देखिए, आप अगर अपनी हेल्थ के लिए सच में, अपनी फैमिली की हेल्थ के लिए सच में जागरूक हैं तो ये तो मस्ट है कि आप इस न्यूज़ को पूरा यहाँ पे देखें, ठीक है। तो पिछली वीडियोस भी देख लें यार, क्योंकि उसमें भी मैंने बात की थी, तो ज़्यादा मैं टाइम लूँगा नहीं, सीधा चलता हूँ। और हेडलाइन बड़ी बड़ी लिखी हुई है, Mumbai doctors link fairness cream to kidney illness in family, ठीक है। घुमा फिरा के वही बात है, पिछली दो वीडियोस के अंदर बात की थी कि भाई ये ये केमिकल्स हैं जो हमारे कॉस्मेटिक्स के अंदर में डलते हैं, जो हमारे लिए हार्मफुल हैं, हमें उनसे बचना है, उनको इस्तेमाल नहीं करना है, वगैरह वगैरह, जो भी हमने उसमें डिस्कस किया था सारी चीज़ें, ठीक है। तो ऑलरेडी हम सारी चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं। मैं इसलिए न्यूज़ इम्पोर्टेंट थी कि ताकि और आप लोग इसके प्रति अवेयर हों कि ये चीज़ें हो रही हैं मार्केट के अंदर, ठीक है। तो न्यूज़ क्या है, अब इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं, ठीक है जी। ये रही न्यूज़, सामने लिखा हुआ है साफ साफ कि कोई 20 साल की बायोटेक की स्टूडेंट हैं जिन्होंने आ, कोई जो है ब्यूटिशियन है उनकी, उनसे एक fairness cream जो है वो ली थी यूज़ करने के लिए। अब उन्होंने खुद के लिए ली थी, ग्लो उनका चेहरे पे ग्लो आए, ठीक है ना, वो उनका जो चेहरा है वो फेयरर लगे, ठीक है। अब हुआ क्या, उन्होंने अपनी सिस्टर और मदर्स को भी यूज़, मदर को भी यूज़ करने के लिए दी क्रीम। तो कुछ टाइम बाद उस क्रीम ने जो है, उस fairness cream ने कुछ रिएक्शंस किए और उनकी जो टीनी फिल्टर्स थे किडनीज़ के वो डैमेज हो गए, ठीक है। अब डॉक्टर ने कोई के ई एम हॉस्पिटल्स के जो कोई डॉक्टर हैं उन्होंने फिर उस पर अपनी स्टडी रखी, तो डायग्नो जो भी किडनी के जो मतलब उन्होंने जो डायग्नोज किया था प्रॉब्लम को, तो वो इस मुद्दे पर पहुँचे एट the end कि जो उस वुमेन ने जो मेकअप किट प्रोवाइड करी थी, शेयर करी थी, उसी में भाई झोल था, ठीक है। तो उसी के अंदर झोल था, मतलब समझ रहे हो ना, दोषी वही था, ठीक है। तो उसी को उसमें पता चला कि भैया इसमें टॉक्सिक केमिकल्स हैं यार। अब क्या है वो आगे देखते हैं। अब यहाँ पे सीधा सीधा लिखा हुआ है, आपको बता दिया गया है, यही आयुर्वेदा लेबोरेटरी के अंदर वो चीज़ें हुई, सारी टेस्टिंग हुई, उसके बाद पता चला, ठीक है, क्या पता चला कि जो मरकरी है स्किन क्रीम के अंदर वो मिली, ठीक है जी। यहाँ पे आप पढ़ेंगे, मैं इसको जूम इन करता हूँ ताकि आपको क्लियर दिखे। The levels of mercury in the skin cream was in thousand as against the permissible level of less than one P P M, ठीक है, ऐसा डॉक्टर ने बोला। अब क्या है, कि वही चीज़ है, जो लड़की थी उसके ब्लड में भी मरकरी की मात्रा जो है, लेवल जो वो पाया गया, ठीक है। क्योंकि मरकरी क्या है, हैवी मेटल है, टॉक्सिक है ह्यूमन बॉडी के लिए, तो उसने क्या किया, उसने वही किया, इनहिबिट मेलानोकाइट्स द सेल्स, ठीक है। मेलानोकाइट सेल होती हैं एक प्रकार की, तो किस लिए रेस्पॉन्सिबल होती हैं, वो पिगमेंटेशंस के लिए। तो सीधा सीधा भैया वो क्या है कि इस क्रीम के अंदर मरकरी की कंसंट्रेशन ज़्यादा मात्रा में पाई गई है, और इसी में नहीं औरों में भी है, और भी प्रोडक्ट्स हैं उनमें भी पाई गई है। और ये पहली न्यूज़ नहीं है, अब से पहले भी ऐसी चीज़ें हुई हैं, ठीक है। तो ज़रूरी भैया हमारे सबके लिए ये है। तो यार मतलब एक तरीके से ये मानिए कि हमारे लिए अब और ज़्यादा सोच विचार का मुद्दा बन चुका है कि हमने ध्यान देना है अब, क्योंकि दो, चलो ठीक है यार, मैं मानता हूँ आपने दो वीडियोज़ अगर नज़रअंदाज करी हैं कि मैंने जो उसमें डिस्कस किया था हम लोगों ने, आ, जो आ, एक वेबसाइट थी जिसके थ्रू हम गए थे, और वो अच्छी खासी वेब, वेबसाइट थी, इंटरनेशनल वेबसाइट थी, जिस पे बताया गया था, क्या बताया गया था उसमें कि ये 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 कुछ ऐसे बीस टॉक्सिक इंग्रेडिएंट के बारे में हमने डिस्कस किया था ना, ठीक है। तो अब यही सेम न्यूज़ फिर से आ रही है, तो अब तो हमें और जागरूक होना पड़ेगा भाई, क्योंकि मैटर सीरियस होता जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ दूसरी चीज़ क्या है कि the presence of heavy metal in cosmetic, ये कुछ नया नहीं है, जैसा मैंने अभी बोला था, ठीक है। 2014 में दिल्ली बेस्ड CSC 32 creams को टेस्ट किया था, उसके अंदर 14 हैवी मेटल्स पाए गए थे, ठीक है जी। तो कहने का मतलब ये है, ये पहले से भी होता है, और एक और लेटेस्ट न्यूज़ हमारे सामने आ गई है। तो अगर अभी तक हम लोगों के सामने ऐसी न्यूज़ नहीं आई थी वो बात अलग है, लेकिन अभी आ रही है। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो इनसे जागरूक हैं और वो इसके प्रति सेफ्टी भी रख रहे हैं। तो जो जिनको नहीं पता है, जो न्यूज़ जिनके पास तक ये न्यूज़ नहीं पहुँची है, अब अगर पहुँच रही है तो यार मुद्दा ये है कि सबसे पहले तो वो वीडियोस भी देख लें जो मैंने केमिकल्स के ऊपर बात करी थी, और फिर ये आपके सामने एक और वीडियो आ गई है। और लास्ट वीडियोस में भी मैंने एक प्रॉब्लम के ऊपर, एक टेस्टिंग के ऊपर बात करी थी, जिसमें कुछ ऐसे ही केमिकल्स वगैरह निकल के आए थे, कुछ प्रॉब्लम के बारे में बात की थी, उसको भी आप देख लें, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। सीरियस मुद्दा है, सबको अवेयर होना पड़ेगा, ठीक है। तो यार यही था आज का मुद्दा, मैं इतना ही कहूँगा यार। तो हमने ध्यान रखना यार अपना, अपनी फैमिली का। तो अच्छा खाएं, अच्छा पिएं, अच्छे कॉस्मेटिक यूज़ करें, Chemical free वाले। बहुत सारे ब्रांड्स हैं मार्केट के अंदर, वो चेकआउट कीजिए, तो chemical से बचिए, ठीक है। अगली वीडियो में मिलते हैं यार, और कुछ जैसे ही न्यूज़ आती है तो मैं आप तक बहुत जल्दी पहुंचाने की कोशिश करता हूं। तो अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आप तक न्यूज़ पहुंच जाए, ठीक है, क्योंकि ज़रूरी न्यूज़ होती हैं सारी। अब अगली वीडियो में मिलते हैं यार, तब तक के लिए सभी को नमस्कार, tata, bye bye, take care.